हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? होप करता हूँ आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो आप लोग से मैं जीके जीएस का टेस्ट लूंगा, स्पेशल UPSSSC PET exam 2022 के लिए। फ्रेंड्स, इस टेस्ट में जो टोटल आपके क्वेश्चंस होंगे वो होंगे 30। अगर आप लोग 30 में से 12 प्रश्न सही कर लेते हैं तो आपकी जीके जीएस की तैयारी बहुत ही अच्छी है। और भी वीडियोस अगर आप लोगों को देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको सभी सब्जेक्ट की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लासेस मिल जाएंगी। इन क्लासेस की अगर आपको फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है education with sahil. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी। कुछ डाउट्स वगैरह रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। साथ ही ये क्रैश कोर्स है, ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। बेहतरीन स्कोर करना है, कम समय में अपना सिलेबस कंप्लीट करना है तो इस क्रैश कोर्स को अभी के अभी ज्वाइन करें। सभी सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 5 प्रैक्टिस सेट आपको फ्री मिलेंगे मात्र एक सौ उनचास रुपये में। तो कैसे परचेज करना है इस पीडीएफ को, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगी। उस लिंक पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो उसमें नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद एक सौ उनचास का पेमेंट करना है। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है उसके बाद डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, ओपन करने का पासवर्ड रहेगा, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा और अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। एक बार फिर से सभी को गुड इवनिंग। पहला क्वेश्चन है, लोथल स्थित है कहाँ पे? लोथल जो है स्थित है कहाँ पे? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का भाई ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। जवाब देने का प्रयास करेंगे। लोथल स्थित है कहाँ पे? तो लोथल ध्यान रखिएगा स्थित है आपका खंभात की खाड़ी में। ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर राज्य पूछता तो गुजरात याद रखना है, ठीक है। लोथल गुजरात राज्य में है। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, मृगवन यानी कि सारनाथ में गौतम बुद्ध द्वारा दिया गया प्रथम उपदेश निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? Very very most important question है। देखिए जो तीस क्वेश्चन जीके जीएस के क्वेश्चन पूछेंगे, इसमें पांच क्वेश्चन हिस्ट्री के होंगे, पांच क्वेश्चन जियोग्राफी के होंगे, पांच क्वेश्चन इकोनॉमी के होंगे, पांच क्वेश्चन साइंस के होंगे एंड पांच क्वेश्चन आपके आंदोलन के होंगे। तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी दस क्वेश्चन करंट अफेयर के, दस क्वेश्चन स्टेटिक जीके के। सिलेबस का वीडियो अगर आप लोग नहीं देखें तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सिलेबस की वीडियो की लिंक दे दिया हूं, आप लोग जाके देख सकते हैं। तो सारनाथ का जो प्रथम उपदेश था उसे किस नाम से जाना जाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये जो है पहला उपदेश कहाँ पे दिए थे? सारनाथ में ही दिए थे अपना उपदेश, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, निम्नांकित राजवंशों में से किसने श्रीलंका एवं दक्षिण पूर्वी एशिया को जीता था? बताइए, निम्नांकित राजवंशों में किसने श्रीलंका एवं दक्षिण पूर्व एशिया को जीता था? थ्री का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग भाई, आंसर देंगे। और जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे। और जितने भी लोग चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके जुड़ जाएंगे। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी UPSSSC PET exam की अपडेट है वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। तो श्रीलंका एवं दक्षिण पूर्व एशिया को जीता था किसने, किस राजवंशों ने? तो यह जीता था चोल राजवंशों ने। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? जवाब दीजिए, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है?
ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? तो ये जानी जाती है सांगपो के नाम से, ठीक है। जैसे गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न का जवाब देंगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में राष्ट्रीय शब्द प्रभावित था किससे? जवाब देंगे सभी लोग। पांचवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में राष्ट्रीय शब्द प्रभावित था किससे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में राष्ट्रीय शब्द प्रभावित था ब्रिटिश शासन के विरुद्ध प्रतिक्रिया से। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, इनमें से कौन अलीपुर बम षड्यंत्र में शामिल था? इनमें से कौन अलीपुर बम षड्यंत्र में शामिल था? सिक्स का जवाब देने का प्रयास करेंगे। जवाब देंगे सभी लोग। आंसर सभी का आ रहा है। तो इनमें से कौन अलीपुर बम षड्यंत्र में शामिल था? अरविंद घोष, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के लिए। चलिए, राष्ट्रीय कांग्रेस कार्यकारी समिति ने भारत छोड़ो नामक आंदोलन का अनुमोदन कहाँ किया था? जवाब देने का प्रयास करेंगे। बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। राष्ट्रीय कांग्रेस कार्यकारी समिति ने भारत छोड़ो नामक आंदोलन का अनुमोदन कहाँ किया था? तो ये किया गया था वर्धा में, ठीक है। ऑप्शन इसका ई वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब से हुई थी? 1942 से, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही है? कौन सी जोड़ी सही है बताइए इसमें। Chelmsford, Rowlatt Act, Lord Reading, Delhi दरबार, Lord Willingdon, Prince of Wales का भारत आगमन, लॉर्ड हार्डिंग दूसरा गोलमेज सम्मेलन। कौन सी जोड़ी सही है? जवाब देंगे सभी लोग। आठवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए चेम्सफोर्ड के समय रॉलेट एक्ट पारित हुआ था, ठीक है। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यही आपका केवल जोड़ा सही है, ठीक है। रॉलेट एक्ट जो है चेम्सफोर्ड के समय में ही जो है पारित हुआ था, ठीक है, 1919 में पारित किया गया था, ये भी आपको याद रखना है। चलिए, किस काल में भारत में मजदूर आंदोलन पर कम्युनिस्ट विचारधारा का प्रभाव पड़ा? किस काल में भारत में मजदूर आंदोलन का कम्युनिस्ट विचारधारा का प्रभाव पड़ा? ये प्रभाव पड़ा था 1924 से 34 में। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा कब की गई थी? टेन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा कब की गई थी?
तो सात अगस्त, सात अगस्त 1905 को जो है घोषणा की गई थी स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चंस बहुत ही एग्जाम में रिपीट होता है। क्वेश्चंस क्या है कि भारतीय मानक समय ग्रीनविच माध्य समय से कितना आगे है? भारतीय मानक समय ग्रीनविच माध्य समय से कितना आगे है? तो ये साढ़े पाँच घंटा आगे है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, गलत नहीं होना चाहिए, साढ़े पाँच घंटा याद रखना है। चलिए, सिंह का संरक्षण होता है किस अभ्यारण्य में? सिंह का संरक्षण होता है किस अभ्यारण्य में? जवाब देने का प्रयास करेंगे। ट्वेल्व का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये होता है गिर अभ्यारण्य में। गिर अभ्यारण्य कहाँ पे है? गुजरात में है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट भी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे काजीरंगा अभ्यारण्य ये आपका असम में है, ठीक है। जिम कार्बेट आपका प्रथम पार्क है भारत का, ठीक है, उत्तराखंड में जो कि है। चलिए, मानस आपका कहाँ पे है? मानस, सभी लोग जवाब देंगे, मानस अभ्यारण्य कहाँ है, किस राज्य में है? चलिए, किस अवधि में पूरा भारतवर्ष दक्षिण पश्चिमी मानसून के प्रभाव में आ जाता है? किस अवधि में जो है पूरा भारतवर्ष दक्षिण पश्चिमी मानसून के प्रभाव से आ जाता है, में आ जाता है? तो 20 से 30 जून में आ जाता है, ठीक है। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर हुआ था? जवाब देंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर हुआ था? तो इसका निर्माण हुआ था दामोदर नदी पर, ठीक है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न का जवाब देंगे, किसको पार कर लेने पर एक दिन जुड़ जाता है? किसको पार कर लेने पर एक दिन जुड़ जाता है? 15 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, किसको पार कर लेने पर एक दिन जुड़ जाता है? तो 180 अंश देशांतर और पश्चिम से पूर्व को <clears throat> पार कर लेने पर एक दिन जुड़ जाता है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, बजट घाटे से तात्पर्य है क्या? बजट घाटे से क्या तात्पर्य है? जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। बजट घाटे से क्या तात्पर्य है? बजट घाटे से क्या तात्पर्य है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। बजट घाटे से क्या तात्पर्य है? तो बजट घाटे से जो तात्पर्य है कि वित्तीय घाटे में से ब्याज का भुगतान घटान घटाने पर, यही बजट घाटे से तात्पर्य है, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि भारतीय मुद्रा रुपया की आधिकारिक विनिमय दर संबंधित है किससे? भारतीय मुद्रा रुपया की आधिकारिक विनिमय दर संबंधित है किससे? जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। भारतीय मुद्रा रुपया की आधिकारिक विनिमय दर संबंधित है किससे? तो यह संबंधित है चुनी हुई विदेशी मुद्राओं के समूह से। ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक भारत में मुद्रा आपूर्ति को जो है M one, M two, M three, M four में बांटता है। एम वन के अंतर्गत निम्न में से कौन आते हैं?
बताइए, एम वन के अंतर्गत निम्न में से कौन से आते हैं? तो इसमें करेंसी नोट व सिक्के आते हैं, ठीक है, और बैंक की मांग जमाएं आती हैं, रिजर्व बैंक की अन्य जमाएं आती हैं, यानी कि एक दो तीन आपका आता है, ठीक है, एम वन के अंतर्गत। तो ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, गांधीवादी अर्थव्यवस्था किस सिद्धांत पर आधारित थी? जवाब देने का प्रयास करेंगे। गांधीवादी अर्थव्यवस्था किस सिद्धांत पर आधारित थी? जवाब देंगे सब लोग। गांधीवादी अर्थव्यवस्था किस सिद्धांत पर आधारित थी? तो न्यासधारिता पर आधारित थी, ठीक है, ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पीसी कल्चर क्या है बताइए? पीसी कल्चर क्या है? पीसी कल्चर क्या है? ट्वेंटी का जवाब देने का प्रयास करेंगे। पीसी कल्चर क्या है? देखिए, मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहा जाता है, ठीक है, रेशम कीड़े का पालना ये सेरीकल्चर कहलाता है, फल उत्पादन की कल, कला यानी कि पोमोलॉजी से संबंधित है, ठीक है। तो पीसी कल्चर का संबंध किससे, आप लोग कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा, ठीक है, बहुत ही सरल प्रश्न है। चलिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 312 के अंतर्गत किसका प्रावधान है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 312 के अंतर्गत किसका प्रावधान है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 312 के अंतर्गत किसका प्रावधान है? तो ये है अखिल भारतीय सेवा का, ठीक है, ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारतीय संविधान में आपातकालीन की अवधारणा किस देश से ली गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपातकालीन की अवधारणा किस देश से ली गई है? तो ये लिया गया है कहां से? 22 को जवाब देने का प्रयास करेंगे, जर्मनी से लिया गया, ठीक है, ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? तो टोटल 22 भाग हैं, ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। निम्नलिखित में से किसके द्वारा संसद वित्तीय तंत्र पर नियंत्रण नहीं रखती? किसके द्वारा संसद वित्तीय तंत्र पर नियंत्रण नहीं रखती? तो संसद के सम्मुख प्रतिवर्ष प्रशासनिक कार्य मूल्यांकन रखा जाता है, ये नहीं रखती है, ठीक है, ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। चलिए आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं कि भारत में मुख्य चुनाव आयुक्त को निम्न में से किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? भारत को मुख्य चुनाव आयुक्त को निम्न में से किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? जवाब देने का प्रयास करेंगे।
भारत में मुख्य चुनाव आयुक्त को निम्न में से किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? 25 को जवाब देने का प्रयास करेंगे तो राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है मुख्य चुनाव आयुक्त को। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, ये साइंस का बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है। चलिए, यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता तो उसकी दृष्टि में कौन सा दोष होगा? 26 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता तो उसकी दृष्टि में कौन सा दोष होगा? निकट दृष्टि दोष होगा, ठीक है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, अगर नजदीक पूछे तो दूर दृष्टि हो जाएगा। किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। विटामिन बी और सी ये पूछा जाता है कि वसा में घुलनशील है या जल में, तो जल में आपका है, और ए डी ई के आपका वसा में घुलनशील है। चलिए, वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? तो तापमान के घटने से घटता है, ठीक है। वायु में ध्वनि का वेग, ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सल्फर का अणुसूत्र क्या है? सल्फर का अणुसूत्र क्या है? जवाब देंगे सभी लोग। सल्फर का अणुसूत्र क्या है? सल्फर का अणुसूत्र बताइए। एसेट है, ठीक है। चलिए, जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है क्या? जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है क्या? थर्टी का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो जंतु कोशिका में सेंट्रोसोम पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन पाया जाता है, सेलुलोज नहीं पाया जाता है, ठीक है, जंतु कोशिका में। डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थे आपके जीके जीएस के टॉप थर्टी क्वेश्चंस। इन थर्टी क्वेश्चंस में से आपके जितने भी क्वेश्चंस करेक्ट हुए हों तो आप लोग अपना नाम स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताइएगा। और ऐसे ही क्लासेस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। जो भी UPSSSC PET exam की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि सभी लोगों के पास पहुँच सकें और वो भी बेहतरीन तैयारी कर सकें बिल्कुल फ्री में। चलिए मिलते हैं अगली क्लास पे। Thank you so much.